गाए भैंसों का भूसा चारा गंद ये खिलाते हैं हम अपने महमानों को और खुद भी खाते हैं आज मैं बात करूंगी वो पांच चीजों की जो हम रोज खा रहे हैं ये सोचके कि वो हेल्डी हैं लेकिन वो हमें बहुत सारी बिमारियां पैदा कर रहे हैं सबसे पहले तो है ये काले रंग का कोल ड्रिंग ये कोई किसी भी कंपनी का देखिए या तो इसमें शुगर बहुत जादा है दूसरे में डाइट कोग होता है जो कहने के लिए डाइट कोग है लेकिन वो पूरे श्री को खतम कर देता है डाइट कोग का अपने ब्लाडर के कै क्रिपया इसको ना दें ना पिलाएं ना पिएं उसके बाद हम पिलाते हैं जूस जिसको हम कहते हैं फ्रूट जूस अगर आप इस फ्रूट जूस में हर खाने के ऊपर नुट्रीशन के फैक्ट्स लिखे रहते हैं अगर आप इस नुट्रीशन फैक्ट्स को ध्यान से देखे इसमें इतने सारे chemicals हैं और fruit के नाम पे सिर्फ थोड़ी सी amount है तो क्रिपिया इसकी जगा पे आप घर में जा तो कटा हुआ fruit दें अपने महमान को या फिर आप शर्बत बना सकती हैं जो घर में और वो आप पिला सकते हैं बट आप शोर रहे हैं कि जिनको आप पिला रहे हैं जैस जैसे उनका वजन बढ़ेगा तो घुटनों में धर्थ और दूसरी बात है blood pressure, sugar, diabetes, instant diabetes का epidemic है और हर साल दो क्रोड लोग मर जाते हैं heart attack से जिसका कारण diabetes और hypertension है फिर है हमारे ये हमारे बच्चे पैदा होते ही आजकल तो ये खाते हैं जैसे होगा खाना शुरू होता है ये instant noodles है या फिर बजार की noodles है जो चौमेन के room बें famous है इनमें कोई nutrition नहीं है ये मैदा है refined floor मैदा एक ऐसा जहर है जो PCOD का सबसे बड़ा कारण है मैदे की वज़ाए से liver में fat जमा होता है और liver fatty हो जाएगा और ये चिपक जाता है intestine के अंदर जाके क्योंकि ये उबलने के ब totally बंद कर दीजिए फिर हर घर में happy birthday में cake, burger, biscuit, kurkure, pat foods, chips ये सब खिलाए जाते हैं अब इनकी क्या problem है baked foods में एक तो पहले उसमें मैदा होता है दूसरा उसमें oil होता है जो oil है वो palm oil use हो रहा है जितनी भी चीज़े बन रही है खास कर ये bakery ये तले हुए समान में घर में तो हम फिर भी कहीं न कहीं सर्सों का तेल और देशीगी यूज़ करते हैं लेकिन जो palm oil है उसमें 50% saturated oils है इंडिया सबसे बड़ एक्सपोर्टर है वो basically साबून बनाने के काम आता है वो तेल और वो हम खा रही है क्रीपिया जब भी packet उठाएं तो जरूर देखें के oil कौन सा है उसमें साफ साफ लिखा रहता है कि वो palm oil है palm oil बहुत बड़ा कारण है हमारी liver को damage करने का blood pressure का और sugar का इसके अलावा जो हम खाते हैं वो जो सबसे जरूरी चीज़ जो हमें नहीं खानी है वो है पांचों चीज़ें पैग्ड फूड जितने भी हम खाते हैं जो पांचों चीज़ें हमने बोलनी थी एक दो तीन चार और पांच यह हम खाना हम अपने सारे relatives या अपने गेस को खिलाते हैं और इसकी वज़े से blood pressure, sugar, diabetes, PCOD, घुटने खराब, hips खराब यह सारे इन foods की वज़े से शरीर को आप एक गाड़ी समझेए गाड़ी में अगर पेट्रोल की गाड़ी है उसमें हम पेट्रोल की जगा पे पानी डाल देंगे तो वो गाड़ी बैठ ऐसे शरीर में हम जो खाना खाते हैं अगर वो खाना ऐसा है जो हमारे खाने की nutrition को खतम करता है इसमें कोई nutrition नहीं इस खाने में ना इसमें कोई अच्छा vitamin है ना कोई mineral है सिर्फ नमक, मैदा, sugar, oil जो सिर्फ हमारे heart की vessels में जाके deposit हो जाता है और इसलिए यह हमें damage करता है तो खान पान में यह चीज़ है तो आज ही अपने बच्चों को ना दीजिए ना खुद खाईए ना मेहमानों को खिलाइए इसकी जगा पे आप नीबू पानी ले सकते हैं चाच ले सकते हैं fresh fruits लीजिए juices की जगा पे कोशिश करिए कि fruit कटा हुआ खाएं तांकि आपके अंदर फाइबर जाए जितना आपके अंदर फाइबर जाएगा उतनी आपको cancer से वो फाइबर आपको बचाएगा यह चोटी सी जो पान चीज़े हैं अगर आज अपने डाइट से बाहर करेंगे तो आप healthy रहेंगे डॉक्टर के court, डॉक्टर के stethoscope और हस्पतालों के चकर से बच आइबर जारेंगे